पंडित नहरू ने मतलब अपनी लाइफ देदी लाइफ देदी हिंदुस्तान के लिए सालों जेल में रहे अमिच्या जी को शाहिद हिस्ट्री नहीं मालूगा ये पूरा का पूरा डिस्ट्रैक्ट करने का है किनों ने पंडित नहरू ने मतलब अपनी लाइफ देदी हिंदुस्तान के लिए सालों जेल में रहे अमिच्या जी को शाहिद हिस्ट्री नहीं मालूगा वो तो मैं एक्सपेक्टी नहीं कर सकता हूं कि उनको हिस्ट्री मालूगा वो तो हिस्ट्री को रिराइट करते रहते हैं ये पूरा का पूरा डिस्ट्रैक करने का है बेसिक इशू जाती जनगरना और जो भागिदारी है इस देश की जो धन देश का है वो किसके हातों में जा रहा है ये मेन इशू है और इस इशू को ये लोग डिसकस नहीं करना चाते इससे डड़ते हैं इससे भागते हैं मगर ये इशू को हम आगे ले जाएंगे और जो गरीब लोगों का हाथ है वो हम उनको दिलवाएंगे ठीक है ये ये सब डिस्ट्रैक ये नहीं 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 हमारा भी OBC था इन्होंने OBC दिया वो इशु नहीं है सवाल यह है कि structure के अंदर कितनी भागिदारी है प्रधानमंत्री OBC हैं मगर सरकार को नभे अपसर चलाते हैं नभे अपसर में से तीन OBC है और जो OBC है उनका कोने में office है तो मेरा point है कि सरकार का system हमारा institutional system जो है पूरा उसमें OBC की कितनी बागीदारी है दलितों की कितनी बागीदारी है अधिवासियों की कितनी बागीदारी है ये हिंदुस्तान के सामने main सवाल है और ये मुझे बोलने दीजेए अब से सवाल पोचा तो बोलने दीजेए ये main main issue ह और 24 घंटा ये डिस्ट्रैक करने के लिए कभी जवाला नहरू के बारे में बोलेंगे, कभी किसी और के बारे में बोलेंगे, बात भागिदारी की है.